हादरस में आज सादाबाद कस्वे की छावी मियाबाद में राश्टी लोगदल के मुखिया जैन्द चौधी और निशाद पार्टी के अद्रेक्ष में प्रिदेश के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे निशाद ने भास्वा पृत्यासी अनुव प्रधान के समर्थन में चौनावी सभा की इस मौके पर रालोद मुखिया जैन्द चौधी ने कहा कि कई दशकवा चौधी चरंद सिंग जी को देश का सरवोच सम्मान भारत रतने सम्मान मिला है उन्होंने कहा कि यदि कॉंग्रिस की सरकार आई तो प्रधान मंती नरिंद्र मोधी द्वारा रही किसान समानी धी योजना को समाथ कर देगी कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों में इस योजना का जिक्र नहीं है कॉंग्रेस किसानों के वोड तो लेना चाती है लेकिन उन्हें लाब नहीं देना चाती और कहा कि आज विपक्षिदल ये भ्रहम फैला रहे हैं कि सविधान स समाथ हो जाएगा आरक्षिन समाथ हो जाएगा लेकिन देश के प्रिधान मंत्री आज नरेंद मोदी हैं इसलिए बाबा साहफ डॉक्टर अंबेटकर का दिया हुआ समिधान ना बदला जा सकता है और नहीं इसे छेड़खानी की जा सकती है उन्होंने कहा कि विपक्षी दल ये सब बातें भेव और भ्रहम फैलानी के लिए कर रहे हैं जिसने की आपका वोट बिगर जाए जैन चौधरी ने विपक्षी दलों पर हमला बोलते कहा कि आज ये लोग सामाजिक नयाई की बात करते हैं लेकिन सामाजिक नयाई के असली लड़ाई चौधरी चरन सिंग न वोट देनी के अपील की जनसभा में निशाद पार्टी के अद्धेश और कैबिनेट वंत्री डॉक्टर संजन इशाद ने विपक्षियों पर हमला करते हुए का कि ये बहरूपिये हैं इनसे साबधान रहना होगा सत्ता में रहत हुए ने पिछले दलित किसान और सबसे पहले अधितियों का जोसीला स्वागत किया गया कि अपने मुद्धों को नोग कैसे आगे ले जा सकते हैं और इसारी जिनों के सोच विचार करके, कारकरता उसे फूश के, हमने निड़ने लिया, आज उस निड़ने के साथ मैं आपका आसीवाद ले जाया हूँ, अब सौधिय अजी सिंगी हमारे पीच में नहीं है, ये पहला लोगसभा चुनावर जो हुँनके गोर्यार लड़ रह लोगतल के नदर से तो ये सदावार सदावार है, सदावार, लेकिन किशे कम भीर हो, मन से सारी बात कहीं कहीं, कि इस प्रकार से आज जो योगसभा बन रही है, उसका लाफ सिदा पहुत रहा हूँ, पहले कैची वाला ने, चलाने वाले लोग बीच में जो बिचोल ये थे वे मलाई भा लेते, योधने अच्छी बनती थी, गोधने अच्छी होती थी, जमीन तक पहुचते कुछते कुछ मिलता नहीं था, वे खोकले वादे रहा जाते हैं, आज ये बहुत बड़ा अंतर गस्साल में आया, ऐसा नहीं है, पहले मोगाल फोन पहले भी थे, ये समय डॉक्टर मानौन से की पुरहान अंतरी था, तो समय इस विशे पे चर्चा हो रही था, कि सीधा लावार्थियों को, जोगी सारी जानकारी, डेटा, विदी, सब कुछ उबलब थी सरकार के बाद, कि ऐसी हम ववस्था बनाएं, सीधा लावार्थियों को ती निद्दर झाल